बहनों और भाइयों, अगर सही नेतृत्व है, सही दिशा है, तो क्या हो सकता है, आप सबने इसका अनुभव किया है। आपके आशीर्वाद से अभी अनुप्रिया जी कह रही थी कि वो मुझे श्रेय दे रही थी कि मैंने ये रोड बनाया, वो रोड बनाया, योगी जी ने भी दिया, पर ये श्रेय मुझे नहीं है। ये श्रेय मोदी जी को भी नहीं है, योगी जी को भी नहीं है, अनुप्रिया जी को भी नहीं है। ये श्रेय अगर किसी को है तो मेरे सामने बैठी हुई इस जनता को है। अगर आप अनुप्रिया जी को, मोदी जी को, मुझे अगर आप चुनकर नहीं देते और लोकसभा में नहीं भेजते और हमारा शासन नहीं आता, तो ये परिवर्तन कहां से होता? इसलिए जो कुछ हो रहा है वो आपके बदौलत हो रहा है, आपके लिए हो रहा है। और हमारा परम कर्तव्य है कि माए बाप सरकार आप हो। बहनों और भाइयों, उत्तर प्रदेश की तस्वीर बदल रही है। मेरा विश्वास है कि आने वाले समय में निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश की तस्वीर को हम बदलेंगे और उत्तर प्रदेश ये सुखी, समृद्ध, संपन्न प्रदेश होगा। गरीबी, भुखमरी, बेरोजगारी से मुक्ति मिलेगी। गांव, गरीब, मजदूर, किसान का कल्याण होगा। और योगी जी बता रहे थे, अच्छे हॉस्पिटल खुल रहे हैं, अच्छी स्कूलें खुल रही है। नहीं तो मैं उत्तर प्रदेश में जब बीजेपी का अध्यक्ष था तो एक बार कहानी सुनते सुनते मैंने वर्णन किया था कि स्कूल की बिल्डिंग है तो टीचर नहीं है, टीचर है तो बिल्डिंग नहीं है, दोनों है तो विद्यार्थी नहीं है, और तीनों है तो पढ़ाई नहीं है। वाह रे उत्तर प्रदेश। पर योगी जी, आपने यह तस्वीर बदल दी। अस्पताल की हालत यह थी कि डॉक्टर है तो नर्स नहीं, नर्स है तो डॉक्टर नहीं, दोनों है तो दवाई नहीं, तीनों है तो कौन मरने के लिए जाए, ऐसे अस्पताल थे। ये माफ करना, मैं उत्तर प्रदेश बहुत घुमा हूं, लोगों की व्यथा जानता था, पर योगी जी, यह उत्तर प्रदेश आपको कभी भूल नहीं सकता। आपके नेतृत्व में एक सुखी, समृद्ध, संपन्न उत्तर प्रदेश बनाने के लिए आपने सुशासन की स्थापना की। केवल सुशासन की स्थापना में भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष था तो कार्यालय के पीछे सामने एक बोर्ड लगाया था, राष्ट्रवाद, नेशनलिज्म, राष्ट्रवाद हमारा आत्मा है, हम दो चार रहे न रहे, तेरा वैभव अमर रहे मां, यही हमारा सिद्धांत है।
दूसरी बात हमने कही थी कि गुड गवर्नेंस, सुशासन, और तीसरी बात थी विकास, development. No philosophy can be taught to empty stomach, ये विवेकानंद जी ने कहा था। सुशासन की बात हम करते थे तब यूपी की बात होती थी, गुंडा राज की बात होती थी, माफिया राज की बात होती थी। मैंने एक बार कॉन्ट्रैक्टर को भी कहा था, आपके जैसे ही कहा था कि आपसे माल पानी नहीं लिया है, 50 लाख करोड़ के काम किए, हिंदुस्तान का एक भी कॉन्ट्रैक्टर नहीं कह सकता कि गडकरी जी के घर पर जाना पड़ा। मैंने बोला ये देश की संपत्ति है, अगर ये रोड ठीक नहीं बनाएंगे तो बुलडोजर के नीचे तुमको जाना पड़ेगा, ये याद रखना। और मुझे खुशी है कि कानून और व्यवस्था को मेंटेन करने के लिए, सुशासन को प्रस्तावित करने के लिए जो माफिया थे, जो गुंडत, गुंडे लोग थे, जो अंडरवर्ल्ड था, जो क्रिमिनल थे, उनको आपने समाप्त करने का काम किया और उत्तर प्रदेश में सुशासन की स्थापना की, राम राज्य की स्थापना की। इसलिए देश की जनता की ओर से, भारत की जनता की ओर से मैं आपका अभिनंदन करता हूं, आपको धन्यवाद देता हूं। राष्ट्रवाद और सुशासन के बाद डेवलपमेंट, वो तो आप देख रहे हैं। मैं आता था 2014 के पहले तो पब्लिक मीटिंग में लाइट चले जाते थे, अंधेरे में बिजली नहीं थी। आज आप 22 घंटे बिजली दे रहे हैं। वीज, बिजली, पानी, रास्ते और कम्युनिकेशन, चार चीजें जहां होगी वही इन्वेस्टमेंट आती है, और जहां इन्वेस्टमेंट आती है वही रोजगार निर्माण होता है। सही में महात्मा गांधी जी ने जिस राम राज्य की कल्पना की थी, अयोध्या में तो राम मंदिर, भव्य राम मंदिर निर्माण हो रहा है। हमारी सबकी आस्था श्रद्धा का प्रतीक। जिस दिन आपने भूमि पूजन किया, हम टीवी पर देख रहे थे, हमारे आंखों में आंसू थे। कितना संघर्ष करना पड़ा, कितने लोग शहीद हुए, वो सपना पूरा होते हुए देख रहे थे। पर राम मंदिर तो होगा ही, भव्य राम मंदिर होगा, पर उसके साथ साथ आपके नेतृत्व में, मोदी जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में राम राज्य का निर्माण होगा। ये और खुशी की बात है। हमारे यहाँ छत्रपति शिवाजी महाराज हमारा दैवत है। उनके बारे में हम लोग बार बार छत्रपति शिवाजी महाराज, हमारे माँ बाप से भी ज्यादा शिवाजी महाराज की पूजा करते हैं। उनका वर्णन रामदास स्वामी ने किया था। यशवंत कीर्तिवंत वरदवंत सामर्थ्यवंत जाणता राजा, निश्चयाचा महामेरू बहुत जनासी आधारू, अखंड स्थितीचा निर्धारू श्रीमंत योगी।
प्रभु रामचंद्र ऐसे ही थे। छत्रपति शिवाजी महाराज हो, प्रभु रामचंद्र हो, यही हमारे दैवत है, देव है। उन्हीं के आदर्शों पर इस राष्ट्र को निर्माण करना है। दुनिया में भय, भूख, आतंक और भ्रष्टाचार से मुक्त करके सुखी, समृद्ध, संपन्न, शक्तिशाली, सामर्थ्यशाली हिंदुस्तान का निर्माण करना, यही भारतीय जनता पार्टी का मैनिफेस्टो और यही विचार है। और मुझे खुशी है कि इसी राम राज्य के निर्माण की ओर आपके नेतृत्व में ये राज्य जा रहा है। मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूं और एमएलए और एमपी को कहता हूं और कुछ बाकी रहा तो मेरे पास आ जाइए, आपके पूरे काम पूरे कर दूंगा। इसी विश्वास के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1Indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।